अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए ब्राउनी बनाने जा रही हूँ। brownies दो तरह की होती हैं, एक fudge brownie और एक cake brownie. तो आज मेरे किचन में fudge brownie बन रही है। ये ऑलमोस्ट इनमें एक ही जैसे इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं, बस फ्लावर की मिकदार कम या ज़्यादा करने से cake brownie या fudge brownie बन जाती है। तो cake brownie की रेसिपी भी मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। अभी आज मैं fudge brownie बना रही हूँ, तो चलें हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं और मैं इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलें मेरे किचन में चलते हैं और ब्राउनी बनाना स्टार्ट करते हैं। ये यहाँ पर मेरे पास डार्क chocolate है, ये 250 ग्राम्स है और इसमें मैंने 125 ग्राम्स बटर डालना है, यानी जितनी chocolate है उसका हाफ मैं बटर डालूंगी। homemade butter है ये। और इसको अब मुझे माइक्रोवेव में 30 सेकेंड के लिए मेल्ट कर लेना है। तो जब मैंने इन दोनों चीज़ों को माइक्रोवेव में 30 सेकेंड के लिए मेल्ट किया तो ये कुछ इस शक्ल के हो गए। और उसके बाद इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। तो ये देखिए, ये लिक्विड chocolate है, इसको साइड पे रखा। और उसके बाद मैंने एक और बोल ले लिया और इस बोल में मैं डालूंगी एक कप ब्राउन शुगर। इसमें मैं ब्राउन शुगर इसलिए यूज़ कर रही हूँ कि क्योंकि इससे फजी टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। तो एक कप ब्राउन शुगर ले ली और ब्राउन शुगर के साथ साथ मैंने ली है one fourth cup regular sugar और इसको मैंने ग्राइंड करके पाउडर शुगर में कन्वर्ट कर लिया है। तो ये पाउडर शुगर डाल दी इसके अंदर और उसके बाद इसके अंदर जाएंगे थ्री एग्स, लेकिन ये एग्स मुझे वन बाय वन डालने हैं। एक एग डाला और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया तो ये कुछ इस शक्ल का हो जाएगा। उसके बाद दूसरा एग डाल दिया और इसको भी मिक्स किया, अच्छे तरीके से इसको भी विस्क कर लिया। और now third one चलेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने। अब इसमें जाएगा एक पिंच सॉल्ट टेस्ट को एनहांस करने के लिए, वन फोर्थ टी स्पून इसमें मैंने वनीला एक्सट्रैक्ट ऐड किया। और साथ ही ये जो chocolate जिसको हमने लिक्विड किया है, अब ये कुछ थोड़ी रूम टेम्परेचर पे आ गई है, इसको ऐड कर दिया। गरम गरम नहीं डालना था इसको, वरना सारा टेक्सचर ख़राब हो जाता। अब जाएगा इसके अंदर कोको पाउडर, ये भी वन फोर्थ कप है। ये डाल के इसको भी मैं अच्छे से विस्क कर लूँगी और मिक्स कर लूँगी। जितनी मिक्सिंग है यहाँ पर ही हो जाएगी क्योंकि फ्लावर डालने के बाद हमने इसको विस्क नहीं करना, जस्ट हमने इसको फोल्ड करना है। तो अब मैंने हाफ कप लिया है मैदा, इस रेसिपी में सिर्फ आधा कप मैदा इस्तेमाल होगा। इसको सिफ्ट किया और इसके बाद मैंने स्पैचुला के साथ इसको अच्छे से फोल्ड कर लिया। ये मैदा, chocolate, एग्स वगैरह जब सारे अच्छे से इनकॉर्पोरेट हो जाएंगे तो ये कुछ इस टेक्सचर में आ जाएगा। ये ऐसी इसकी शक्ल बन जाएगी। बहुत ही माउथ वाटरिंग है ये, आप यकीन करें मैंने बहुत ज़्यादा इसका इंजॉय किया था इसको बनाते हुए। अच्छा, इसके बाद अब इसको साइड पे रखा और एक मैंने ये ट्रे लिया है, ब्राउनी ट्रे है, नाइन बाय नाइन इंचेस का है ये। इसको मैंने पार्चमेंट पेपर लगा के ग्रीस कर लिया है और अब ये सारा बैटर मैं इस ट्रे के अंदर शिफ्ट कर दूंगी। तो ये ब्राउनी का बैटर जो है ये मैं इस ट्रे में पोर करूँगी। अच्छा, अच्छे तरीके से इसको साफ़ कर लिया, कुछ भी ज़ाया ना हो। उसके बाद इस ट्रे को थोड़ा टैप किया ताकि एयर बबल्स सारे रिमूव हो जाएं। और इसके बाद इसको मैंने प्री हीटेड जो मैंने देगचा रखा है ऊपर उसके अंदर रख दूंगी। ये मैंने तभी रख दिया था जब मैं ब्राउनी की प्रेपरेशन स्टार्ट की थी। इसको मैं 40 से 45 मिनट पे मीडियम फ्लेम पे बेक करूँगी और अवन में ये 180 डिग्री पे होगा। तो 45 मिनट्स के बाद जब मैंने देगचे का ढक्कन उठाया तो ये ब्राउनी बहुत ही प्यारी शक्ल में बन के बेक हो चुकी है। इसको मैंने चेक किया कि कहीं ये एक भी कच्ची तो नहीं है, तो कोई भी पार्टिकल नहीं निकला, ये बिल्कुल क्लियर है। तो अब इसको मैं बाहर निकालूंगी। अभी ये बहुत गर्म है, इसको मैं बाहर निकालती हूँ देगचे से और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए ब्राउनी को मैंने निकाल लिया है। अभी इसको मैं टच नहीं कर सकती, बहुत गर्म है। इसको मैं फिफ्टी से फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट का रेस्ट दूंगी और इसके बाद इसको मैंने निकाला। ये देखिए पार्चमेंट पेपर के साथ कितनी आसानी से ये ट्रे से निकल आया है। तो ये देखिए ये ज़बरदस्ती ब्राउनी तैयार है। अब इसको कट करना है, आपकी मर्ज़ी है, आप इसको बड़े क्यूब्स में काटें, इसको छोटे क्यूब्स में काटें, भाई आपकी ब्राउनी है, आप जो मर्ज़ी करें इसके साथ। लेकिन मैंने इसको ब्राउनी की शेप में ही कट किया है। और ये देखिए इसका मैं आपको टेक्सचर दिखाती हूँ। वाओ, ये बहुत ही मज़ेदार ब्राउनी तैयार हो गई। और इसको मैं ज़रा टेस्ट करती हूँ। यम, बहुत ही मज़े की है ये, वाकई बहुत chocolatey और ज़बरदस्त सा फज इसमें बना है। चलिए अब इसको मैं ट्रे में रखती हूँ और उसके बाद आपको इसकी ज़रा एक फ़ाइनल लुक देती हूँ।
ये लें जी, ये मज़ेदार सी chocolatey brownie बन के तैयार हो गई है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही tasty. तो आप इसको बनाएं अपने लिए, अपने प्यारों के लिए। मुझे फीडबैक दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आपका और मेरा ताल्लुक आपस में जुड़ा रहे। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।